नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आज हम बात करेंगे हील पेन, एड़ी में दर्द की सबसे बेहतरीन दवा कौन कौन सी है। दोस्तों यह बहुत ही दर्दनाक रोग होता है। जब व्यक्ति चलता है तो उसे बहुत परेशानी होती है। वह न ठीक से कहीं चल पाता है, न वह दौड़ पाता है, न वॉकिंग कर पाता है। दोस्तों बहुत ही कष्टदायक परेशानी होती है। दोस्तों हील पेन का जो मुख्य मुख्य कारण है उस पर हम दोस्तों चर्चा करेंगे और इसके मुख्य मुख्य बेहतरीन मेडिसिन, टॉप सिक्स मेडिसिन कौन सा है, इस पर हम चर्चा करेंगे। दोस्तों इससे पहले बता दूं आपको कि एड़ी में दर्द प्लांटर फैसिटिस है या एड़ी के प्लांटर फैसिया के ऊतक में सूजन है। इसका जो मुख्य कारण है वह एड़ी वाली यानी कि हील वाली जो चप्पल पहनते हैं, सैंडल पहनते हैं या जूता पहनते हैं वह है। नेक्स्ट मोटापा है, स्ट्रेस फ्रैक्चर है, बर्साइटिस है, एचलिस टेंडोनाइटिस जैसी समस्या के कारण ये सब होता है। दोस्तों अब हम बात करेंगे इसके बेहतरीन मुख्य मुख्य कौन सी मेडिसिन है। दोस्तों सर्वप्रथम अरेनिया डियाडिमा। दोस्तों अरेनिया डियाडिमा ज़्यादातर नम मौसम में रहने वाले व्यक्ति को अगर एड़ी की समस्या आ गई या भीगने से या ठंड लगने से अगर यह समस्या उत्पन्न हो गई तो इसके लिए अरेनिया डियाडिमा बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। अरेनिया डियाडिमा थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंद तीन टाइम लेना है। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन ब्रायोनिया। ब्रायोनिया उसके लिए है जो व्यक्ति थोड़ा भी नहीं चल पाता है, थोड़ा सा चलता है बस दर्द इतना भयंकर बढ़ने लगता है कि वह फिर लेट जाता है या बैठ जाता है। वह जितना आराम करता है उसका दर्द ठीक रहता है, जितना चलता है उसका दर्द उतना ही बढ़ता चला जाता है। दोस्तों इस तरह के अगर लक्षण हो तो इस तरह के सिम्टम में ब्रायोनिया थर्टी पोटेंसी में आप दो दो बूंद तीन टाइम ले सकते हैं। दोस्तों next medicine ruta, ruta glabra. दोस्तों यह थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंद तीन टाइम लें। Next medicine rhus tox. Rhus tox दोस्तों ब्रायोनिया से उल्टा इसका सिम्टम होता है। ब्रायोनिया में चलने से दर्द बढ़ती है और रस्टक्स में रेस्ट करने से दर्द बढ़ती है। जब आराम करने से दर्द बढ़ जाए और जब थोड़ा थोड़ा चलने लगे तो फिर दर्द ठीक हो जाए। यानी कि सुबह में जब हम बिस्तर से उठते हैं तो बहुत दर्द रहता है, लेकिन जैसे ही धीरे धीरे चलते रहते हैं तो फिर दर्द ख़त्म हो जाता है, दिन भर ठीक रहता है, फिर रात्रि में फिर हो जाता है। यानी कि जब हम रेस्ट करते हैं तो फिर दर्द बढ़ जाती है, यानी कि सुबह में फिर दर्द करता है। जब हम रेस्ट करने के बाद अगर दर्द बढ़े तो इसको रस्टक्स की श्रेणी में लेंगे और रस्टक्स देने से ठीक हो जाएगा। रस्टक्स थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंद तीन टाइम लेना है। Next medicine Mezereum, Mezereum thirty potency में दो दो बूंद तीन टाइम लेना है। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन कैलकेरिया फ्लोर। जब एड़ी कड़ा हो जाए, सूज जाए, लाल हो जाए तो कैलकेरिया फ्लोर थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंद तीन टाइम देना है। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।